गुद मॉर्निंग सेकिंड क्लास हम एवियस का सेकिंड टर्म का फर्स चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं क्या है जो means of transports transports क्या होते हैं transports का मतलब है जो हमें एक जगे से दूसरी जगे पर ले जाते हैं ठीक है अगर आपका स्कूल नियरबाय है आपके घर के तो आप पैदर चल के जा सकते हो लेकिन अगर दूर है तो आप किसका अस्तमाल करोगे by bus चीक है maybe विक्षा maybe bike चीक है we cannot always walk to cover the distances अभी हमने ने बताया हम distance को जो shortest distance होगी जो हमारे घर के नियरबाय होगा उसको हम walk करके cover कर सकते हैं लेकिन सारी distance को हम walk करके cover नहीं कर सकते we have to use different mode of transport to go from one place to another place of course अगर हम एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं ठीक है एक प्लेस से दूसरे प्लेस जा रहे हैं वह फार्डेस्ट है हमारे घर के तो obviously हम क्या करेंगे mode of transport वो जो क्या होते है mode of transport बस कार ठीक है train plane ठीक है cycle scooter bike ठीक है auto रिक्षा ठीक है अब देखिए we use different mode of transport mode of transport जो होते हैं वो different type के होते हैं ठीक है उनको categorize किया गया है first क्या है land transport land transport क्या होते हैं जो land पे चलते हैं we use car scooter motorcycle auto rickshaw buses trucks ठीक है एक सेक्टर एस land transport क्यों क्योंकि यह land पे चलते हैं land पे move करते हैं ठीक है in ruler area यानि कि पुराने समय में क्या करते थे हम इसके लिए transport के लिए people use people use black cars tongas etc ठीक है यह जो buggy होती है यह या फिरिये tanga tonga जो होता है इसको use करते थे ठीक है trains are also use also the mean of land transport they are the fastest means of land transport land transport में सबसे fastest क्या है सबसे तेजे चलती है है वो मैट वो सोड़ी train है और अभी जो मैट्रो सिटीज में क्या है लाइक दिल्ली कुलकत्ता ठीक है लोकल जो ट्रेंस हैं और मैट्रो ट्रेंस हैं वो also mean of transports हैं यह क्या है हमें थोड़े से जादा से जादा बड़ी डिस्टेंस को वो कम से कम टाइम में कवर करती हैं ठीक है हम जल्दी से जल्दी पहुचा देती हैं water transports क्या होते हैं जो obviously water पे चलते हैं ships है boats है ठीक है steamers है एक जगे से दूसरे जगे में जाने में हमारी help करते हैं अब क्या है air transport the fastest mean of transport क्या है air transport क्योंकि यह कम से कम time में जादा से जादा distance को cover करता है ठीक है this makes the journey of long distance possible in a very short period of time ठीक है helicopters, aeroplanes are the means of air transport ही करते हैं जादा सादा distance को कम से कम time में क्या करते हैं ठीक है यह आपका chapter complete हो गया है आपको क्या करना है इसके chapter का नाम डालके difficult words करने हैं ठीक है कल में आपको इसके question answer करा हूँ ओके